आज मैं लेकर हाजिर हूँ उन तीन महत्पुर्ण राजियों का सटीक और सबसे बड़ा चुनावी सर्वे जहां होने वाले विधान सभा चुनाओ हिंदुस्तान की राजनिती को एक नया मोड़ दे सकते। अंसे फैक्टर हैं जो बड़ा चुनावी उलट फेर कर सकते हैं और उन्हें लेकर जनता के मन में आखिर क्या चल रहा है। इल्ड सर्वे और टेलिफॉनिक सर्वे के रैंडम सैंप्लिंग के जरी ये सारा डेटा जुटाया है। तो शुरुआत महराष्ट के सर्वे से जहां की राजनिती अक्टूबर 2019 में हुए विधान सभाचुनाव के बाद कई चौकाने वाले मोड ले चुकी है। यहां दोफाड हुई सिउसेना है और एंसीपी भी। तो वहीं हाशिय परखिसक्ती कॉंग्रेस भी है। बर्चस उसे लेकर बिरासत तक की एक बड़ी लडाई छड़ी हुई है महराष्ट में। तो हम आपको बताएंगे अगले गंटे में इन तीनों राज्यों के से जुड़े हुए आकड़े लेकिन उसे पहले भी आपको बता दें कि नव भारत और मेटराइज के सर्वे में आज जो बहुत महत्पूर्ण सवाल और बहुत महत्पूर्ण और बहुत चौकाने वाले जो खुला से होंगे उस पर चर्चा के लिए हमारे साथ कुछ खास मिहमान भी जुड़ेंगे और जो लोग हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ेंगे उसमें बीजेपी के प्रवक्ता हैं प्रदीबंडारी और कॉंग्रेस का पक्ष रखने वाले राजनितिक विशलेशक तह सवाल करें चुर्च इस सवालों के जवाब में महारास्ट की जनता क्या क्या करें जल्दी जल्दी दिखाना सुरू खरी तो हमने का सवाल किया कि किस फिजदी हैं 17% लोगे कह रहे हैं कि कहने ही सकते कि कैसा है अगर एक तरीक से देखें तो जो बहुत अच्छा कहने वाले और बिल्कुल अच्छा नहीं कहने वाले अगर इसमें देखेंगे तो इक करीब करीब आधे हैं बिल्कुल अच्छा नहीं कहने वाले बहुत अच् प्रभाव पड़ेगा और खास करके महा यूटी के लिए अच्छा होगा तीस फीजदी लोगे कह रहे हैं कि इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है अगर चेहरा पहले अगर एनाउंस कर दिया या चेहरे को पहले सामने ले आए तो कि सीम कौन बनेगा और कोई खास असर नही सवाल नंबर 3 यही सवाल हमने MVA को लेकर महा विकास अगारी को लेकर भी हमने पूछा और उस सवाल के जवाब में क्या मिलता है क्या नतीजे आते हैं जड़ा देखिए सकरात्मक प्रभाव पड़ेगा ऐसा कहने वाले लोग कह रहे हैं सिर्फ उन्तिस फीजदी हैं और न यहां 43 फीजदी लोग यह कह रहे हैं कि नहीं अगर पहले अगर आपने चेहरा एनाउंस कर दिया CM का तो आपको नुकसान उठाना पड़ जाएगा एकदम से आकड़ा पलट गया है और कोई खास असर नहीं होगा 14 फीजदी और 14 फीजदी लोग ऐसे भी हैं जो कि कह रहे ह तो यह है सवाल नमबर 3, चौथा ज़रा दिखाएए, सवाल नमबर 4 हमने चार पूछा कि चाचा शरद पवार के साथ जा सकते हैं क्या अजित पवार यह सवाल हमने किया और 45 फीजदी लोगे कह रहे हैं कि हाँ जा सकते हैं क्योंकि हालात कुछ इसी तरीके से बन रहे हैं अजित पवार तो क्या मालूम कि अजित पवार को ऐसा महसूस हो और बदल लें तो 45 फीजदी लोग कहते हैं कि हाँ बदल सकते हैं नहीं ऐसा नहीं होगा ऐसा मानने वाले लोग 33 फीजदी हैं और नहीं जिन्हें कुछ तक्के तोर पे नहीं कह सकते 22 फीजदी लोग ऐसे ह प्रावा हमने सवाल पूछा कि NCP अजित पवार का जो गुठ है उससे गठवंधन पर BJP और RSS में जो मतभेद दिख रहा है कि RSS को लगता है कि NCP जो अजित पवार की वजह से ही चुनाओं में बड़ी हार हुई है लोग सभा चुनाओं में तो यह जो खास करके BJP और RSS के बीच में इसको लेकर जो एक तरीके से चल रहा है वहां पर मतभेद क्या इसका आने वाले विधान सवा चुनाओं पर को यह सर पढ़ेगा क्या यह हमने सवाल किया थो और इस सवाल के जवाब में लोग क्या कह रहे हैं कोई प्रभाव नहीं पढ़ेगा ऐसा मानने वाले 36 40% लोग हैं 49% लोग कह रहे हैं कि इसका जबरदस्त असर होगा अगर दोनों के बीच में RSS और BJP के बीच में इसी तरीके से अगर मतभेद रहा तो 22% लोगे कहते हैं कि कुछ हद तक प्रभाव पढ़ेगा और कहने ही सकते वाले 3% लोग हैं तो यह हैं लोगों की राय इन सर्वे में क्या निकल करा रहा है देखिए 43% लोग कह रहे हैं कि इस बार जो है वो महायूती गटवंधन को इनका वोट जाएगा और महायूती इनकी फेवरेट पार्टी है 32% महाविखास अगारी यानि MBA को मान रहे हैं ऐसा कि यह दलितों के लिए सबसे फेवरेट जो कि बहुत इंपॉटेंट बाना जा रहा है उसका रुझहान किस तरफ होगा किस तरफ क्या रुख कर तकता है यह उसको लेकर रिजल्ट आ रहे हैं इस तरह के आकड़े आ रहे हैं उसी दंग से आदिवासी वोटरों के बारे में भी हमने पूझा कि आदिवासी वोटर इस बार किस तरफ जा सकते हैं इसमें इस बार बिल्कुल पलट गया है मामला अगर आप देखेंगे तो दलितों में जहां पर महायुती यानि की बीजेपी गटवंधन फेवरेट निकल के आ रही थी आदिवासियों के मामले में महाविकास अगाडी जो है फेवरेट गटवं जो कह रहे हैं अन्य कोई गटवंधन 14 फिजदी और 10 फिजदी लोग ऐसे हैं जो कहरें पक्के तोर पे नहीं बता सकते की आदिवासियों का सबसे फेवरेट की सबसे फेवरेट पार्टी या यूं कहें कि गटवंधन कौन सा होगा तो यह तो हुआ जल्दी से हमने कुछ स आकड़े दिखाए आपको और उसको देख के ऐसा लगता है कि बीजेपी और आरेसेस के बीच में जिस तरह कारिफ्ट है जिस तरह का मतभेद है खास करके अजीत पवार को लेकर क्या अजीत पवार वाकई बीजेपी के लिए गले की फास बन गया है न उगलते बन रहा है देखिए मैं यह कहना चाहता हूं कि भारतिया जनता पार्टी एंडिये जो है वो साथ में पूरा चुनाव महराश्त्रा का लड़ रही है वहीं दूसरी तरफ अगर आप महाविकास अगारी को देखेंगे तो वहाँ पे शरत पवार जी के अगर आप स्टेट्मेंट उठा होती ही मैं आपको एक इंपॉर्टन डेटा पॉइंट दिना जाओंगा मनोज जी आप पे पूरा डेटा किया है इनके सवे की मैं काफी इज़त करता हूं अगर आप महराश्र को ओवराल देखेंगे वोट को अगर 2024 को देखेंगे तो लगबख सिर्फ दो लाक वोट का डि अब आपका सर्वे बता रहा है आपके सर्वे के साब से जो कह रहा है कि 43 परसंटेज जो दलित है वो इस वक्त जो है यूटी के साथ जा सकते हैं अगर मैं इसको एक्स्ट्रा पॉलेट करता हूं 2024 के लोगसभा के रिजल्ट्स को ओन दी विधान सबा तो फिर हम comfortably majority mark को एज साथ तहसीन पुनावाला है मैं तहसीन आप से सवाल कर रहा हूं कि एक तरफ हमारा सर्वे कहता है कि अगर महाविकास अगाडी ने चुनाव के पहले अपना CM का चेहरा एनाउंस कर दिया तो इसका नुकसान होगा और ऐसा मानने वाले लोग करीब करीब ते 40 विश्दी लो प्रविजार हूँ और अच्छी बात है कि प्रदीप आज मेरे सामने की प्रदीप ना सिर्व भाजपा के बहुत अच्छे सेफलोजिस्ट भी है तो ये बात वो आकड़े थमश्चा मनोजी तो ही यहां पर देखे ओर आकड़े दिखा रहे कि MBA की नाक थोड़ी आगे उनक नोने प्रदीप ने लेकिन भाजपा में भी प्रदीप नहीं कह सकते देवंदर फड़नव इसी बनेगे मुख्यमंत्री क्योंकि एकना चिंदी जी सिटी मुख्यमंत्री है यह पहली बात है तो यह जो सवाल जल्दी-जल्दी करेंगे और जवाब यूत नहीं फटा-फट देना पड़ेगा समय कम है आक्रे और सवाल बहुत जादा है क्योंकि मैं कॉंग्रिस का वोटर हो कॉंग्रिस का सपोर्टर हो मैं बहुत स्वाल को आगे बढ़ाते हैं मैं नहीं मानता हूँ उद्धव ठाकरी जी को सीम डिकलेर करना चाहिए जो सबसे बड़ी पाटी बने लोगों की राय क्या है वो भी जल्दी से देख लेते हैं समय कम है सवालों के तरफ जल्दी से बढ़ेंगे अगला सवाल पूछा था कि महाराष्ट विधान सभाथ चुनाओं में आपके लिए सबसे महत्पूर्ण मुद्दा कौन सा है मुद्दा कौन सा सबसे बढ़ा है जल्दी से दिखाईए सवाल दूसरा अगला सवाल है हाँ महाराष्ट विधान सभाथ चुनाओं में आपके लिए सबसे महत्पूर्ण मुद्दा कौन सा होगा इसमें 29% लोग कह रहे हैं कि CM का चेहरा CM उमिदवार बहुत महत्पूर्ण है उनके लिए और 23% लोगों के ल लोग हैं जिनके लिए और बाकी दूसरे मुद्दे भी महत्पूर्ण हैं तो यह हैं लोगों की राय बड़े मुद्दों को ले करके माराठा अरक्षन का मुद्दा जो कि बहुत दिनों से महाराष्ट की राजनिती में गूंज रहा है अगला सवाल दिखाईए माराठा अ चुनाओं में असर नहीं पढ़ने वाला है और 11 फिसदी लोग कह रहे हैं कि उन्हें पता नहीं कि इसका असर होगा क्या होगा नहीं होगा तो यह है माराठा अरक्षन जो कि बड़ा मुद्दा माना जा रहा है इस चुनाओं में उसको लेकर लोगों की राय सवाल अगला स कुछ हद तक प्रभावी होगा ऐसा मानने वाले लोग 24 फिसदी हैं कोई लाव नहीं होगा ऐसा 6 फिसदी लोग कह रहे हैं बाकी 5 फिसदी लोग कहने ही सकते और प्रचार का एक तरीका है 7 फिसदी लोग ऐसा मानते हैं तो आधे से जादा लोगे मानते हैं करीब 60 फिसदी जो कहते हैं कि लाड़ला भाई योजना है वो गेम चेंजर साबित हो सकता है और 33 % दी लोग हैं वो कह रहे हैं कि कुछ असर हो इसका बहुत ज्यादा यहाद सर नहीं होगा और 9 % है वो कहते हैं कि उन्हें पता नहीं पक्के तोर पर किसका क्या आसर हो सकता है चुनाओ में और अब सबसे महत्पूर्ण सवाल जिसके तरफ अभी हम जिसके बारे में भी चर्चा कर रहे थे और आगे भी करेंगे कि आपका पसंदीदा मुख्यमंत्री चेहरा कौन है और इसमें एक बार फिर से एक नाच्चिंदे क्लियर कट लीडर के तौर पे उभर रहे हैं 37% लोग कह रहे हैं कि उनके लिए एक नाच्चिंदे सबसे बड़े फेस है मुख्यमंत्री के लिए उद्धव ठाकरे के बारे का पक्ष लेने वाले 20% लोग हैं दिवेंदर फणदवीज को CM देखना चाहते हैं ऐसे लोगों की संख्या 21% है 10% सरद पवार के पक्ष में हैं और 11% लोग ऐसे हैं जो कि बाकी दूसरे और नामों की तरफ भी इसारा कर रहे हैं तो यह है CM चेहरे को लेकर बाद अब जल्दी से आंकड़ों के बारे में भी बात कर लेते हैं कि मेटराइज सरवे में जो आंकड़े क्या कह रहे हैं और जो हमने सरवे का जो किया है उसमें किस तरीके से अगर चुनाव हुए अभी चुनाव हुए तो किस तरह की स्थिती महराष्ट में उभर के किस तरह की तस्वीर दिख सकती है जरा जल्दी से दिखाईए और ये हमारा सरवे कहता है कि अगर अभी चुनाव होते हैं महराष्ट में तो जरा देखिए वोट का और ये सीटों का जो आपको हम वोट शेयर भी दिखा रहे हैं और सीट शेयर भी दिखा रहे ह तो महायूती को 45.8 यानि कि करीपर 46 फिस्दी वोट मिलेंगे और सीट मिल सकती है 137 से 152 यानि कि 137 से 145 जहां की बहुमत का आंकड़ा है तो 137 से 152 के बीच में महायूती महाविकास अगारी 44 फिस्दी 44.1 फिस्दी वोट के साथ 119 से 144 सीटे जीत सकती है और अदर्स के खाते में 3-8 सीटे जा सकती है और उन्हें 10.1 फिस्दी वोट मिल सकता है तो यह है अगर अभी चुनाव होते हैं तो इस तरह की तस्वीर महाराष्ट विदान सभा की आपके सामने उभर के आ सकती है जल्दी से एक वार ये भी दिखा दीजिए कि इसमें अलग गुठ है उसको करीब 42-52 सीट उसके अलावा NCP को जो अजित पवार गुठ है उसको 7-12 सीटे मिल सकती है कॉंग्रेस को 58-68 सीटे जो शिव शेनाव गुठ है उनको 26-31 सीटे NCP को 35-45 सीटे और अदर्स को 3-8 सीटे जैसा की हमने पहले भी बताया तो यह है पार्टियों का अगर पार्टिवाइज अगर देखेंगे अगर गटवंधन के नहीं बलकि अलग अलग पार्टियों का अगर आकड़ा देखें तो इस तरीके से विधान सभा की तस्वीर दिखाई दे सकती है तो यह है मेटराइज सर्वे का जो लेटेस्ट सर्वे है उसके हिसाब से यह अब फिर से एक बार वही सवाल उसी सवाल का रुख करेंगे जरा चलेंगे हम किशोर तिवारी के पास शरद पवार नहीं चाहते कि शिव सेना के उद्धव ठाकरे का नाम सीम के चेहरे के तौर पेनाउंस किया जाए और उद्धव ठाकरे हैं कि वो माननी माननी रहें तो ये चुनाओ के पहले मामला निवड जाएगा कि चुनाओ में भी इसी रिफ्ट के साथ इसी बतवेद के साथ आप लोग लड़ेंगे हमारा एक लक्ष है बीजेपी को जो उन्होंने महरास्ट में जिस प्रकार की राजनीती की और जिस प्रकार का प्रचाशन दिया तो बीजेपी को सत्ता से दूर रखना और लोगों के जो जन्मत है उसका सन्मान रखना तो लेकिन एक बात है कि ये मतला हमारे चुनाओं में नहीं रहेगा लेकिन एक बात में क्लियर कर रहा हूं कि जिस प्रकार से उद्धो ठाकरे को मुख्य मंत्री पत से नीचे उतारा गया और उद्धो ठाकरे जी ने करोना काल में जो अच्छा काम किया तो महराट की जनता चाहती है और उनका सियम बनना स्तय है अगर कांग्रे या NCP बार बार कहती है जिनके MLA जादा उनका मुख्य मंत्री बनेगा तो ये मेसेज गलत जा रहा है हाँ मैं अभी क्लियर कर रहा हूं कि उद्धो ठाकरे को प्रोजेट करना यह बहुत अच्छा है अब क्योंकि मैं यहाँ पर एक बात बता रहा हूं कि जो मेट्राइस का सर्वे है या मनोज सिंगे जो बताया है तो महारास्ट में काटे की टकर है यह बात तो लोग थावा में इतनी सीटे आने के बाद माविकास आगाडिक को 168 सीट पर ही उनकी लीड थी तो मामला तो काटे का है लेकिन मामला मुद्धों पर रहेगा ठीक है मजना मनोज सिंग के पास एक बार चलूँगा मनोज सिंगी यह जो मराठा रक्षन का मुद्धा है आपको क्या लगता है कि यह मनोज जारंगे के बारे में कहा जा रहा है कि अपनी अलग पार्टी बना लेंगे चुनाव लड़ेंगे तो यह सब जो चीजे चल रही इसका क्या असर देखते हैं आप इस बार विजान सवा चुनाओं देखिए जहां तक मुरो जारंगे का जो है कहा जाता है कि यह सरत पवार के समर्फित नेता है और जो कहिए कि OBC की लीडर है या मराठा लीडर है और इनके द्वारा यह आंदोलन कर रहे हैं और यह दीरे- किस तरीके से लीडर सीप के रूप में अपने आपको उभार रहे हैं ऐसे इस्थिती में जो आप सीम का जो पॉपलर्टी रेट दिखा रहे थे उसमें साब दीख रहा था कि लोगों के बीच में उनकी पॉपलर्टी लीड बढ़ रही है उसी के साथ से देखिएगा कि नहीं बनाएंगे लीडर सीप में तो यह मान कर चलिए कि जो उद्धो की सेना है वो सिप्ट होगी सिंदे की तरफ से और आकड़े में भी दिखेंगे बिलकुल बिलकुल मैं एक दम कुईक रियक्सन चाहूंगा कुईक रियक्सन चाहूंगा ब्रेक पे जाना है उससे पहल प्रदीबंडारी महरास्ट में इस बार जो शिवा जी की मूर्ती गिर गई उसको लेकर के बड़ा एक सेंटिमेंट बना हुआ है प्रधान मंत्री ने माफी भी मांग लेकिन राहूल गांधी कह रहे हैं कि जो गलती करता है वही माफी मांगता है और जनता माफ नहीं करेग स्विंग वोटर है और जो हमारी लाडली लड़की स्कीम है उसमें अगर आप अब्जर्व करेंगे कि जो महिलाएं हैं वो मेजर बेनेफीशरीज हैं पचास परतीशत इलेक्टोरेट कोई बी इलेक्शन के अंदर विमेन होती है तो अगर ओवरॉल मैं देखना चाहूंग और एकना शिंदे के अगर आपड़ों को भी जोड़ दू लार्जर लेवल पर पर प्रस एरर अटा दू तो वह 45 जबास कर जाता है ठीक है ठीक है लेकिन लेकिन वोट शेयर में एक परसेंट के आसपास का अंतर है यह सीट में कितना बड़ा फर्क पैदा करती है हमारे के हिसाब से 144 सीट तब जाकर के वह बहुमत के आकड़े के करीब पहुंच पाएंगे 145 के तो एक एक क्विक ब्रेक के लिए रुखते हैं ब्रेक के बाद लोटेंगे तो हम आपको ले चलेंगे हरियाना और जारखंड और देखते हैं कि वहां किस तरह की तस्वीर उभर कर आरखंगे हर देखते हैं